Hello everyone and welcome back to my channel Learners Hub. तो आज जो हम लोग टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है T.S. Eliot के द्वारा लिखा गया एक one of the most famous essay Tradition and the Individual Talent को, जिसे सबसे पहले पब्लिश किया गया था ईयर 1919 में in a periodical magazine called the Egoist, और फिर बाद में ईयर 1920 में इसे T.S. Eliot के ही एक बुक ऑफ criticism जिसका नाम द सेक्रेड वुड्स था, उसमें भी इस एसे को ऐड कर दिया गया। और ये एसे T.S. Eliot के सेलेक्टेड प्रोज और सेलेक्टेड एसेस के कलेक्शन में भी अवेलेबल हैं। और बात कर ले इस एसे के जॉनर की, तो ये एसे बेसिकली एक लिटरेरी criticism है, यानी T.S. Eliot इस एसे के थ्रू वो रोमांटिसिज्म के कुछ आइडियाज़ को और उसके व्यूज़ को अटैक करते हैं। जैसे कि रोमांटिसिज्म का ये कहना था that a poem is an expression of the personality of the poet, यानी एक पोएम जो है वो उसके पोएट के या उसके ऑथर के ही पर्सनालिटी का एक एक्सप्रेशन होता है या उसका मिरर होता है। But T.S. Eliot romanticism के इन आइडियाज़ को अपोज करते हैं या इनकार करते हैं और वो अपनी खुद की एक थ्योरी को इस एसे में डिस्कस करते हैं। तो इस एसे को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को इस एसे का एक ओवरव्यू या कह लें एक स्ट्रक्चरल पैटर्न बताना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को ये एसे अच्छे से समझ में आ जाए। तो इस एसे को बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, जहाँ पर इसके सबसे पहले पार्ट में एलियट हमें Tradition के कंसेप्ट के बारे में बताते हैं, मेनली दी लिटरेरी Tradition और दी पोएटिक Tradition, और जिसमें वो हमें Tradition के इम्पोर्टेंस के बारे में समझाते हैं, उसके वैल्यू के बारे में बताते हैं, उसके फंक्शन क्या-क्या है उसके बारे में बोलते हैं, और कैसे एक पोएट को इन ट्रेडिशंस को एक्वायर करना चाहिए और क्यों एक पोएट के लिए ये सब चीज़ें ज़रूरी है, इन सब के ऊपर बात करते हैं। फिर इसके सेकंड पार्ट में एलियट हमें the theory of impersonal poetry के ऊपर एकदम डिटेल में लेक्चर देते हैं या इन्फॉर्मेशन देते हैं, और जहाँ पर वो हमें पोइटिक प्रोसेस के बारे में समझाते हैं, like how a poetry should be created, और जहाँ पर वो हमें साइंस के एक फार्मूला का भी एग्जाम्पल देते हैं। फिर वो हमें फीलिंग्स और इमोशंस के बारे में बताते हैं, डीपर्सनलाइजेशन क्या होता है उसके बारे में बताते हैं, और लास्टली इसके थर्ड पार्ट में वो हमें एक कंक्लूजन देकर इस एसे को समाप्त करते हैं। तो अब ये तो हो गया इस एसे से रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा टॉपिक है Tradition and the Individual Talent, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो T.S. Eliot इस एसे को Tradition के कंसेप्ट से शुरू करते हैं, जहाँ पर Tradition से इनका मतलब है परंपरा, और इस एसे में Tradition को स्पेसिफिकली रेफर किया गया है पोइटिक Tradition या पोइट्री लिखने के परंपरा से। तो एलियट यहाँ पर कहते हैं कि इंग्लिश राइटिंग में इस वर्ड Tradition का हार्डली कभी यूज़ किया जाता है, बिकॉज इंग्लिशमैन जो है वो इस वर्ड Tradition को ही ऐसे देखते हैं जैसे कि ये वर्ड इटसेल्फ ही काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइजिंग या अटैकिंग है।
तो इंग्लिशमैन जो है they have a kind of tendency to turn for the uncritical mind, यानी वो चीज़ों में क्रिटिकलिटी यानी जिसे हम निंदा कहते हैं उन्हें वो चीज़ नहीं पसंद। और जब भी कभी एक इंग्लिशमैन किसी पोएट के पोइट्री को प्रेस करता है या उसकी तारीफ़ करता है तो वो उसकी पोइट्री में उन क्वालिटीज़ के लिए या उन एस्पेक्ट्स के लिए उसकी तारीफ़ करता है जिसमें कि उस पोएट ने कुछ नया ऐड किया हो या कुछ यूनिक इंट्रोड्यूस किया हो। और एक इंग्लिशमैन हमेशा ही उस पोएट के इंडिविजुअलिटी को, उसको यूनिकनेस को और उसके ओरिजिनलिटी को प्रेस करता है, जबकि फ्रेंच लैंग्वेज में इसका उल्टा होता है, because French people go more for critical judgement. और एलियट का ये कहना था कि इंग्लिशमैन की यही बात उन्हें गलत लगती है, क्योंकि जब वो लोग एक पोइट्री को या एक वर्क को क्रिटिकल तरीके से एग्जामिन करेंगे तभी उन लोगों को ये पता चलेगा कि उस पोइट्री में या उस वर्क में सबसे बेहतरीन पार्ट या सबसे इंडिविजुअल पार्ट वो हिस्सा होगा जहाँ पर उस पोएट ने अपने पास के राइटर्स को या अपने एंसेस्टर्स को मिरर या रिफ्लेक्ट किया होगा। वही पार्ट उस पोइट्री का सबसे बेस्ट या इमॉर्टल पार्ट होगा जहाँ पर उस पोएट ने अपने पास के राइटर से मैक्सिमम इन्फ्लुएंस होकर उनके स्टाइल या उनके टेक्निक को दिखाने की कोशिश की होगी। तो एलियट का ये मानना था कि एक पोएट को उसके पास के राइटर्स के बारे में भी नॉलेज होना ज़रूरी है। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो राइटर या वो पोएट सिंपली अपने एंसेस्टर्स को ही कॉपी कर दे, ये ट्रेडिशनल पोएट होना नहीं होता है। Tradition का रियल मीनिंग कई ज़्यादा वाइड और कॉम्प्लेक्स है और एलियट के हिसाब से अगर एक पोएट को इन अ ट्रू सेंस अपने Tradition को एक्वायर करना है या उसे हासिल करना है तो उस पोएट को हिस्ट्री का एक अच्छा सेंस या हिस्टोरिकल सेंस होना ज़रूर चाहिए। यानी उस पोएट को होमर के टाइम से लेकर उसके प्रेजेंट डे तक पूरे यूरोप में या उसके कंट्री में जितने भी जो सिग्निफिकेंट वर्क प्रोड्यूस हुए हैं उन सभी वर्क के बारे में उसे एक अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, तभी वो एक Tradition को अच्छे से एक्वायर कर पाएगा। और अगर उस पोएट को सिर्फ अपने पास्ट के बारे में ही नॉलेज है और अपने प्रेजेंट डे के बारे में कोई नॉलेज नहीं है तो वो इन अ ट्रू सेंस कभी भी अपने Tradition को एक्वायर नहीं कर पाएगा, क्योंकि पास्ट जो है वो प्रेजेंट के साथ ही एग्जिस्ट करता है और वो दोनों एक साथ ही चलते हैं, यानी एक साइमल्टेनियस ऑर्डर में चलते हैं। अब इसके बाद फिर एलियट हमें Tradition के वैल्यू के बारे में बताते हैं और उसके डायनामिक कंसेप्ट को समझाते हैं, और जहाँ पर वो कहते हैं कि किसी भी राइटर के रियल वैल्यू या उसका रियल इम्पोर्टेंस कभी भी आइसोलेशन में या अकेले में पता नहीं किया जा सकता, क्योंकि एक आर्टिस्ट के वर्क को या एक पोएट के वर्क को जज करने के लिए हमें हमेशा उस वर्क को पास्ट के वर्क से कंपेयर करना पड़ता है, तभी जाके हम उस नए वर्क के वैल्यू को या उसके सिग्निफिकेंस को समझ पाएंगे। और एलियट का ये भी कहना था कि एक Tradition का रियल कंसेप्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक होता है, यानी किसी भी आर्ट का Tradition या परंपरा जो है वो कभी भी एकदम फिक्स या स्टैटिक नहीं होता, Tradition हमेशा चेंज होता रहता है, ग्रो होता रहता है and it keeps on changing and becoming different from what it is now. तो इसीलिए एक राइटर को हमेशा अपने पास्ट के चीज़ों से गाइडेंस लेना चाहिए और फिर बाद में उसे अपने प्रेजेंट सिचुएशन के हिसाब से उसमें चेंजेस करके उसे लिटरेरी वर्क को प्रोड्यूस करना चाहिए। जैसे कि हम हमेशा अपने पुराने फिल्मों से इंस्पिरेशन लेते हैं और फिर उसे अपने प्रेजेंट सिचुएशन के हिसाब से हम उसमें चेंजेस करके उसे रीमेक कर देते हैं। यानी पास्ट जो है वो प्रेजेंट के वर्क को क्रिएट करने में वो उसे गाइड करता है, वो उसे डायरेक्ट करता है और प्रेजेंट जो है वो उसमें फिर अपने हिसाब से चेंजेस करके वो एक वर्क को क्रिएट कर देता है। अब इसके बाद फिर एलियट हमें Tradition के फंक्शन के बारे में बताते हैं और वो कहते हैं कि किसी भी प्रेजेंट जनरेशन के पोइटिक वर्क को हमें हमेशा पास्ट के पोइटिक वर्क से कंपेयर करना चाहिए और उसे पास्ट के स्टैंडर्ड से जज करना चाहिए। अब इस तरह के कंपैरिजन्स ये डिसाइड करने के लिए नहीं होते कि क्या प्रेजेंट जनरेशन के वर्क बुरे हैं या अच्छे, और ना ही ये डिसाइड करने के लिए होता है कि क्या पास्ट के प्रिंसिपल्स या स्टैंडर्ड ज़्यादा बेटर थे, बल्कि इस तरह के कंपैरिजन से हमें प्रेजेंट जनरेशन के वर्क के सारे फैक्ट्स समझ में आ जाते हैं, हमें उस नए वर्क के बारे में और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होता है और उसे एनालाइज करने में और ज़्यादा आसानी होती है। So moreover, past help us in better understanding of the present and present throws light on the past. तो इस तरीके के कंपैरिजन से ही हमें प्रेजेंट वर्क के ओरिजिनलिटी, उसके इंडिविजुअलिटी और उसके यूनिकनेस के बारे में पता चलता है। अब इसके बाद फिर एलियट हमें Tradition के ट्रू सेंस के बारे में बताते हैं और वो उसे अच्छे से इलेबोरेट करते हुए वो कहते हैं कि एक आर्टिस्ट को या एक पोएट को हमेशा अपने पास्ट के वर्क के बारे में और उसे अपने प्रेजेंट लिटरेरी वर्क में जो डेवलपमेंट हो रहे हैं उसे उसके बारे में पता होना चाहिए। और अब इसका मतलब ये नहीं कि वो सब कुछ जानने की कोशिश करे, उसे कभी भी ये कोशिश नहीं करनी चाहिए कि वो सब कुछ जान ले, क्योंकि एक तो ये इम्पॉसिबल टास्क है और दूसरी बात ये कि इतना ज़्यादा नॉलेज की भी हमें ज़रूरत नहीं होती। एक पोएट को बस अपने पास्ट और अपने प्रेजेंट को क्रिटिकल तरीके से एग्जामिन करना चाहिए और उसमें क्या इम्पॉर्टेंट है उसे सिर्फ वही देखना चाहिए। अब इसका मतलब ये नहीं कि उस पोएट को सिर्फ उन्हीं राइटर्स पे फोकस करना चाहिए, उन्हें स्टडी करना चाहिए जिसे कि वो खुद पर्सनली ज़्यादा पसंद करता हो, या फिर वही राइटर्स पे ध्यान देना चाहिए जो कि सिर्फ किसी एक पर्टिकुलर एज जैसे कि जैकोबियन या एलिजाबेथन एज से बिलोंग करते हो, क्योंकि इस तरह के स्टडी उस पोएट के इमेच्योरिटी को दिखाते हैं। बल्कि उसे उन सभी इम्पॉर्टेंट और फेमस राइटर्स को स्टडी करनी चाहिए और इसके साथ ही उन्हें छोटे राइटर्स जिनके वर्क सिग्निफिकेंट है उन्हें भी उसे स्टडी करनी चाहिए।
अब इसके बाद फिर एलियट हमें आर्ट के परमानेंस के बारे में बताते हैं और वो कहते हैं कि एक पोएट को ये बात समझना होगा कि आर्ट जो है वो कभी भी क्वालिटी वाइज इम्प्रूव नहीं होता है। भले ही मटेरियल जो है वो चेंज होता रहता है, बट इसका मतलब ये नहीं कि शेक्सपियर और होमर जैसे लोग आउटडेटेड हो गए और उनकी वैल्यू नहीं रही, बल्कि उनका ये कहने का मतलब है कि आर्ट में रिफाइनमेंट या डेवलपमेंट ज़रूर हो सकते हैं, बट एक आर्टिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से उसमें कभी भी क्वालिटेटिव इम्प्रूवमेंट नहीं हो सकते। तो ये कहना बिल्कुल ही गलत होगा कि शेक्सपियर के वर्क ज़्यादा बेटर और हायर स्टैंडर्ड्स के हैं इन कंपेयर टू इलियट के वर्क, क्योंकि ये दोनों ही एकदम अलग किस्म के लोग थे और जिस पे इन्होंने काम किया वो चीज़ें भी अलग थी। और अब फाइनली वो इसके फर्स्ट पार्ट को ये बताकर ख़त्म करते हैं कि आखिर क्यों एक पोएट को अपने ट्रेडिशन को एक्वायर करना चाहिए और क्यों उसे एकदम इम्पर्सनल होना चाहिए एक पोएट्री को क्रिएट करते वक्त। तो सबसे पहले तो वो हमें बताते हैं कि ऐसे बहुत सारे महान पोएट्स रह चुके हैं जो कि ज़्यादा पढ़े लिखे या लर्नेड नहीं थे और एक्सेस में या ज़्यादा पढ़ने से भी हमारी सेंसिबिलिटी या फीलिंग्स ख़त्म हो जाती है। एंड मोर ओवर नॉलेज का मतलब सिर्फ बुकिश नॉलेज ही नहीं होता है और इस नॉलेज को भी एक्वायर करने के लिए या इसको ग्रहण करने के लिए अलग-अलग लोगों में अलग-अलग तरह की कैपेसिटी होती है। जैसे कि कुछ लोग इसे बहुत ही ईजीली एक्वायर कर लेते हैं, जबकि कुछ लोगों को इसके लिए बहुत ज़्यादा पसीना बहाना पड़ता है। जैसे कि शेक्सपियर जो थे, उन्होंने रोमन हिस्ट्री के बारे में इतना कुछ नॉलेज एक्वायर कर लिया था प्लूट्रा नाम के एक क्लासिकल हिस्टोरियन के वर्क से, जितना कि कई लोग ब्रिटिश म्यूजियम से भी उतना नॉलेज नहीं गेन कर पाए थे। तो इसीलिए एलियट यहाँ पर कहते हैं कि पोएट को अपने काबिलियत के हिसाब से उसे पास्ट के बारे में best of the knowledge acquire करनी चाहिए और उसे इस काम को through out his career continue रखना चाहिए, क्योंकि ये एक पोएटिक माइंड को या उसके पोएटिक क्रिएशन को और ज़्यादा शार्प बनाता है। और लास्टली वो कहते हैं कि जब कभी भी एक पोएट एक लिटरेरी वर्क पे काम कर रहा हो तो उसे अपने आप को उसे उस वर्क के लिए पूरी तरह से सरेंडर कर देना चाहिए, यानी उसे अपने फीलिंग्स और अपने पैशन को अपने वर्क के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए। उसे अपने पर्सनल हैप्पीनेस और सैडनेस को अपने काम में दिखाना नहीं चाहिए, तभी वो एक अच्छे वर्क को प्रोड्यूस कर पाएगा। तो अब ये तो हो गया इस एसे का फर्स्ट पार्ट। तो चलिए अब हम इसके सेकंड पार्ट को शुरू करते हैं। तो T.S. Eliot इसके सेकंड पार्ट को वो अपनी थ्योरी ऑफ इम्पर्सनल पोइट्री को ही फर्दर डेवलप करते हुए शुरू करते हैं, और जहाँ पर वो कहते हैं कि एक पोएट का माइंड जो है ना वो किसी कैटलिस्ट की तरह होना चाहिए। अब ये कैटलिस्ट का क्या मतलब है? कैटलिस्ट का मतलब है एक ऐसी सब्सटेंस है, एक ऐसी धातु जो कि एक केमिकल रिएक्शन के प्रोसेस को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर दे या उसे और ज़्यादा तेज़ कर दे।
बट वो सब्सटेंस खुद उस रिएक्शन से एकदम अनअफेक्टेड या न्यूट्रल रहे। अब इस चीज़ को एलियट हमें साइंस के एक फार्मूला के हेल्प से समझाते हैं और वो कहते हैं कि मान लीजिए कि कांच का जार है और उस जार में दो तरह के हवा, जैसे कि सल्फर डाइऑक्साइड और दूसरी ऑक्सीजन, ये दोनों हवा उस कांच के जार में मौजूद है। बट उन दोनों टाइप के एयर या हवा को एक साथ कंबाइन होकर सल्फ्यूरस एसिड बनने के लिए उन्हें एक कैटलिस्ट या एक ऐसे सब्सटेंस की ज़रूरत पड़ेगी ताकि वो सल्फ्यूरस एसिड में तब्दील हो सके। तो सल्फ्यूरस एसिड बनाने के लिए उस जार के अंदर प्लेटिनम के एक वायर की ज़रूरत होगी जो कि एक कैटलिस्ट की तरह काम करेगा, बट वो प्लेटिनम का वायर खुद उस केमिकल रिएक्शन के दौरान वो उससे अनअफेक्टेड या न्यूट्रल रहता है और ना ही उस प्लेटिनम का कोई ट्रेस उस सल्फ्यूरस एसिड में दिखाई पड़ता है। तो एलियट भी पोएट्स को यही सलाह देते हैं कि एक पोएट का दिमाग उस कैटलिस्ट की तरह होना चाहिए जहां पर वो अपने इमोशंस और अपने भावनाओं को अपने काम के साथ ना मिक्स करे, बल्कि उसका माइंड सिर्फ एक मीडियम की तरह काम करना चाहिए, एक ज़रिया होना चाहिए किसी लिटरेरी वर्क को प्रोड्यूस करने में। और एक राइटर जितना ज़्यादा मैच्योर होता जाता है वो उतना ही ज़्यादा अपने पर्सनालिटी को अपने वर्क से अलग करता जाता है और इसी चीज़ को हम डीपर्सनलाइजेशन कहते हैं। अब इसके बाद फिर एलियट हमें इमोशंस और फीलिंग्स के बारे में बताते हैं और जहाँ पर वो कहते हैं कि ये इमोशंस और फीलिंग्स जो हैं ये दोनों ही अलग-अलग चीज़ें हैं, क्योंकि एक पोइट्री को या तो फीलिंग्स के द्वारा क्रिएट किया जा सकता है या इमोशंस के द्वारा कंपोज किया जा सकता है या फिर इन दोनों को कंबाइन करके क्रिएट किया जा सकता है। बट इस पूरे एसे में उन्होंने कहीं पर भी हमें ये नहीं बताया कि आखिर इन दोनों वर्ड में डिफरेंस क्या है। फिर इसके बाद एलियट हमें पोइटिक प्रोसेस के बारे में बताते हैं और वो हमें समझाते हैं कि कैसे पोइट्री एक ऑर्गेनाइजेशन है रादर दैन इंस्पिरेशन। तो एलियट यहाँ पर कहते हैं कि एक पोएट का माइंड जो है ना वो किसी ग्लास के जार की तरह होता है जिसमें अनगिनत फीलिंग्स और इमोशंस भरे होते हैं और इन्हीं इमोशंस को जब हम एक सीरीज़ में अच्छे से अरेंज कर देते हैं तब उसी से एक महान पोइट्री का निर्माण या क्रिएशन होता है। तो एलियट के हिसाब से इमोशंस की गहराई या उसकी डेप्थ उतना मैटर नहीं करती जितना कि पोइटिक कॉम्पोजिशन और उसकी इंटेंसिटी मैटर करती है। यानी एक पोएट को अपने पोइट्री के कॉम्पोजिशन पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए बजाय कि अपने इमोशंस पे, उसे उन इमोशंस के अरेंजमेंट पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। और फिर वो हमें जॉन कीट्स के एक पोएम ओड टू नाइटेंगल का एक एग्जाम्पल देते हैं और जहाँ पर वो हमें कहते हैं कि जॉन कीट्स ने अपने पोएम ओड टू नाइटेंगल में काफ़ी सारे ऐसे अननेसेसरी पर्सनल फीलिंग्स को ऐड किया है जो कि कहीं से भी उस नाइटेंगल के साथ रिलेट नहीं करता। तो यहाँ पर एलियट उन रोमांटिक व्यूज़ को और उन रोमांटिक सब्जेक्टिविज्म को रिजेक्ट करते हैं।
और फाइनली इस सेकंड पार्ट के लास्ट हिस्से में वो हमें बताते हैं कि आखिर क्यों एक पोएट को अपने आर्टिस्टिक इमोशंस पे ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए instead of his personal emotion. तो एलियट यहाँ पर हमें बताते हैं कि एक पोएट की पर्सनल इमोशन और उसके आर्टिस्टिक इमोशन ये दोनों ही अलग-अलग चीज़ होती हैं। और एक पर्सनल इमोशन जो है वो काफ़ी सिंपल और रॉ हो सकती है, बट एक पोएटिक या एक आर्टिस्टिक इमोशन जो है वो काफ़ी कॉम्प्लेक्स या रिफाइंड हो सकती है। तो इसीलिए एलियट यहाँ पर कहते हैं कि ये पोएट की ड्यूटी नहीं कि वो हमेशा नए-नए इमोशंस को ढूंढता फिरे, बल्कि एक पोएट एक ऑर्डिनरी से इमोशन के हेल्प से भी वो अपने पोएट्री में एक नया मीनिंग या एक नया सिग्निफिकेंस ऐड कर सकता है, and which may not be his personal feelings. For example, अगर आपने एक बुक पढ़ा तो उस बुक को पढ़ने के बाद आपके अंदर जो इमोशंस क्रिएट हुए हैं, आप उस ऑर्डिनरी से और नॉन पर्सनल इमोशन से भी एक पोइट्री को क्रिएट कर सकते हैं। बस आपको अपने पोइटिक क्रिएशन पे अच्छे से ध्यान देना होता है। और इस पॉइंट पर आकर T.S. Eliot William Wordsworth के थ्योरी ऑफ पोइट्री को रिजेक्ट करते हैं या अटैक करते हैं, which says that poetry having its origin in emotions recollected in tranquility. यानी विलियम वर्ड्सवर्थ का ये कहना था कि एक पोइट्री की शुरुआत तब होती है जब हम शांति से बैठकर किसी चीज़ के बारे में अपने सारे इमोशंस को दोबारा से रिकलेक्ट करते हैं या उसे इकट्ठा करते हैं, तब पोइट्री की शुरुआत होती है। और T.S. Eliot William Wordsworth के इस व्यू को रिजेक्ट करते हैं। और फाइनली T.S. Eliot इसके थर्ड पार्ट में ये कहकर कंक्लूड करते हैं that a poet should depersonalize himself और his personality from his poetry. यानी एक पोएट को अपनी पोइट्री को लिखते वक्त उसे अपनी पर्सनालिटी को एकदम अलग कर देना चाहिए। He should never try to express his personal feelings into his poetry. और ये इम्पर्सनैलिटी एक पोएट तभी अचीव कर सकता है जब वो अपने आप को अपने काम के लिए पूरी तरह से सरेंडर कर दे, तभी वो अपने पर्सनालिटी को अपने वर्क से सेपरेट या एस्केप कर पाएगा और तभी वो इस एक्सटिंक्शन ऑफ पर्सनालिटी को अचीव कर पाएगा, which will lead to a great work. तो इस तरह से एसे जो है वो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको ये एसे अच्छे से समझ में आया होगा। हाँ, मुझे पता है कि एसे थोड़ा कम्प्लेक्स ज़रूर है, बट मैंने कोशिश किया है कि मैं आप लोगों को इसे आसान से आसान लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूँ। और एक और बात यह है कि T.S. Eliot ने इस एसे में कहीं पे भी उन्होंने ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव की डायरेक्टली तो बात नहीं की है, बट हाँ ये टर्म जो है वो उनके इस इम्पर्सनल थ्योरी ऑफ पोइट्री से रिलेट ज़रूर करता है। तो ये वीडियो तो ऑलरेडी एक कंप्लीट एक्सप्लेनेशन है इस एसे की, बट फिर भी अगर आप लोगों को ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव क्या होता है ये जानना है तो हम इसे अपने अगले वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो इस तरह से ये वीडियो ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.